तो finally Battleground Mobile India is back.
जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही देखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने डाउनलोड कर लिया है। वैसे मैं आपको प्ले स्टोर ओपन करके दिखा देता हूँ, तो आप देख सकते हैं प्ले करने का ऑप्शन आ चुका है। बट यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जो कि बताना बहुत ज़रूरी है, तो मैं अपने दूसरे फ़ोन का यूज़ कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं ये है बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया का ऑफिशियल वेबसाइट, जहाँ पर चीज़ें और अच्छे से आपको दिखाई जा रही है। थोड़ा सा स्क्रीन का ब्राइटनेस बढ़ा लेता हूँ ताकि आपको और अच्छे से दिखे। तो ये जो वेबसाइट है दोस्तों, ये बेसिकली बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया का ऑफिशियल वेबसाइट है। अभी तक कोई ऑफिशियल न्यूज़ नहीं दी गई है कि भैया लाइव हो गया है, बट स्टिल जब यहाँ पर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्ले स्टोर ओपन हो जाता है। इंस्टॉल पे अगर आप क्लिक करोगे तो इंस्टॉल होना भी स्टार्ट हो जाएगा, बट ये गेम अभी फिलहाल प्लेएबल नहीं है। रीज़न मैं आपको बताता हूँ। वैसे आप देख सकते हैं जो ऐप साइज है इस गेम का वो है सेवन थर्टी सिक्स एम बी। अब यहाँ पर ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूँ वो भी हम आपको दिखा देते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर से अबाउट this game पे हम चलते हैं और आपको मैं दिखाऊं नीचे की तरफ ले जा करके। तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं रिलीज्ड ऑन एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस। तो ये कहीं ना कहीं ओल्डर वर्जन है जिसको अभी फिलहाल के लिए जो प्ले स्टोर है उस पर ला दिया गया है और कुछ दिनों के अंदर आपको मेन गेम जो लेटेस्ट जो चेंजेस के साथ आ रहे हैं वो देखने को मिल सकते हैं। अब इस चीज़ को मैंने वेरीफाई भी किया है। तो यहाँ पर से जनरली जो आपको टर्म्स एंड कंडीशन और जो प्राइवेसी पॉलिसी मिलता है यहाँ पर आप देख सकते हैं, उस पर अगर आप क्लिक करते हो, लाइक प्राइवेसी पॉलिसी को अगर आप क्लिक करोगे तो आप देख सकते हैं दो हज़ार बाईस का लास्ट अपडेट है। यहीं पर से अगर हम टर्म्स एंड कंडीशन को भी क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं सत्रह जून दो हज़ार इक्कीस का ये लास्ट अपडेट है। और एक बार जब आप गेम को डाउनलोड कर लेते हैं, इसका सारा रिसोर्सेज डाउनलोड ये सब हो जाता है। तो यहाँ पर से अगर आप क्लिक करके सोचोगे कि गेम को हम प्ले कर ले, तो यहाँ पर से हमने क्लिक तो किया है, आप देख सकते हैं फेसबुक से कनेक्टेड है ये, लेकिन यहाँ पर से आप देख सकते हैं सर्वर is offline. तो ये फिलहाल अभी सर्वर इसका ऑफलाइन है, बट स्टिल आपको ये प्ले स्टोर में ऑफिशियल तरीके से डाउनलोड करने का मौका मिल जा रहा है दोस्तों। एंड मेरे हिसाब से कुछ दिनों के अंदर क्या मे भी हो सकता है, कुछ घंटों के अंदर भी ये गेम लाइव हो सकता है, क्योंकि ये प्ले स्टोर पे अभी फिलहाल ओल्डर वर्जन आपको देखने को मिल रहा है, जो कि आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर से डाउनलोड में लगा भी दिया है। तो आप देख सकते हैं डाउनलोड एंड इंस्टॉल हो चुका है, हमने प्ले पे क्लिक कर दिया है दोस्तों। और यहाँ पर से थोड़ा सा वॉल्यूम को हम कम कर देते हैं। तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं जो भी आपका स्टार्ट में मेन्यू आता है, परमिशन मांगता है, वो यहाँ पर से आ गया है। अलाउ पे हमने क्लिक कर दिया है। और नेक्स्ट जो पेज है वो आप देख सकते हैं कि battleground mobile India is not a real world ऐसा करके जो आता है वो आपको दिख रहा होगा। और यहाँ पर से आप देख सकते हैं चेकिंग फॉर अपडेट्स आ रहा है। इसके बाद होगा क्या कि कुछ रिसोर्सेज को ये डाउनलोड करेगा। तो बेसिकली ये ऑफिशियल मेथड है डाउनलोड करने का, जो कि मैंने आपको दिखा दिया। ये प्ले स्टोर पे ओल्डर वर्जन है, बट एटलीस्ट ये ऑफिशियल तरीके से आप इसको डाउनलोड कर पा रहे हैं। कुछ देर के अंदर हो सकता है जो लेटेस्ट अपडेटेड वाला वर्जन है, लाइक जो गवर्नमेंट के लॉ के हिसाब से आपको देखने को मिलेगा, वो मुझे लगता है थोड़ी देर के बाद अपडेट होकर के आ जाएगा। तो अगर आप इसको भी डाउनलोड करते हैं तो प्रोबेबली इसी में कुछ अपडेट आ जाएगा। वैसे यहाँ पर से आप देख सकते हैं unable to connect to server दिखा रहा है, तो हम यहाँ पर से ओके पे क्लिक करते हैं, बट स्टिल आप देख सकते हैं प्रिपेयरिंग रिसोर्सेज का ऑप्शन आ गया है। और यहाँ पर से दो तरीका होता है, अगर आपका हाई एंड डिवाइस है तो इसको सेलेक्ट करके आप ओके पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं और यहाँ पर से अलाउ हम कर देते हैं तो 904 MB के अराउंड का ये जो आपका डेटा है, जो रिसोर्स है, वो यहाँ पर से डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाता है। तो हम इसको डाउनलोड करने दे रहे हैं क्योंकि अगर गेम में कोई भी अपडेट आएगा तो प्रोबेबली वहीं पर से हम अपडेट पे क्लिक करके इसको और इंस्टॉल कर सकते हैं। बट अगर आपके पास डेटा नहीं है तो आप थोड़ा और वेट कर लो, जैसे ही ये गेम ऑफिशियली तरीके से आपको प्ले स्टोर पर मिलेगा हम नेक्स्ट वीडियो में आपको और भी डिटेल्स दे देंगे। हालांकि जब तक गेम डाउनलोड हो रहा है मैं एक चीज़ आपको दिखाना चाहूँगा कि ये जो क्यूआर कोड आपको दिख रहा होगा ना, इसको आप स्कैन करके डायरेक्टली हमारे telegram चैनल पे जा सकते हैं एंड जितने भी रिसोर्सेज हैं, फाइल्स है, लिंक्स है, हर एक चीज़ आप जा करके देख पाओगे। और इस चैनल में आपको बहुत सारे डील्स ये सब भी मिलते हैं, तो अगर आपको इच्छा होगा तो जा करके देख लेना। सारी यूजफुल लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहे हैं, वेबसाइट का भी लिंक आपको दे देंगे। तो अगर ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए थोड़ा भी यूजफुल हो रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, और अगर आपको इच्छा होगा तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है, अगर आपको मन होगा तो कर लेना। बाकी यहाँ पर से आप देख सकते हैं जो गेम है वो तकरीबन 470 MB के अराउंड का डाउनलोड हो चुका है। थोड़ा हम इस वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड करते हैं। तो यहाँ पर से दोस्तों आप देख सकते हैं लगभग ये पूरा डाउनलोड हो चुका है जो कि आपके सामने है। एंड यहाँ पर से आप देख सकते हो जो भी इसका प्राइवेसी पॉलिसी है, टर्म्स एंड कंडीशन है, वो यहाँ पर से निकल के आ गया है। बट स्टिल आप देख सकते हैं कि जो डेट है वो पुराना है, बट कोई बात नहीं, यहाँ पर से हम अग्री कर लेते हैं और जो भी यहाँ पर से नोटिस है इसको हमने देख लिया है, इसको हम क्रॉस कर लेते हैं। अब यहाँ पर से आप अपनी इच्छा के हिसाब से या तो ट्विटर से या फेसबुक से या फिर अपना जो भी यहाँ पर से गूगल का प्ले गेम्स होता है उसके थ्रू लॉगिन कर सकते हैं। तो चलो इसके थ्रू हम यहाँ पर से लॉगिन करके देखते हैं। और यहाँ पर से भी आप देख सकते हैं टर्म्स एंड सर्विसेज जो है उसका डेट अभी पुराना दिखा रहा है। तो अगर आप न्यू डाउनलोड करोगे ना तो वहाँ पर सब कुछ नया दिखेगा, बट स्टिल चलो देखते हैं। एग्री पे हमने क्लिक कर दिया है, बट यहाँ पर से अगेन आप देख सकते हैं सेम चीज़ आ गया है कि server is not online yet. तो इनके सोशल हैंडल्स पे ये सब चीज़ का लेटेस्ट अपडेट आपको मिलेगा। बट उसके लिए यार आप चाहो तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहां पर भी सारे इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाते हैं tech guide स्टाइल में। तो मैंने आपको सारी जानकारी दे दिया। वैसे सारे यूजफुल लिंक विथ डाउनलोड्स आपको मेरे telegram चैनल पे मिलेगा, आप जाकर के देख सकते हैं। और अगर आपको इच्छा होगा तो ही जाके फॉलो करना, जो कि मैं आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वैसे हाँ, मेरे यूट्यूब चैनल को आप चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। फायदा होगा ये कि जैसे ही कोई भी नया अपडेट आएगा तो मैं आपको जल्द से जल्द दे दूंगा। वैसे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप इस गेम को प्ले कर पा रहे हो या फिर नहीं, क्योंकि मेरे केस में जो भी चीज़ें था, जो भी चीज़ें मैंने देखा, सब कुछ मैंने आपको बता दिया। बट आपके केस में क्या है कमेंट कर देना ताकि बाकी व्यूअर्स को भी आइडिया लग जाए। और इस वीडियो में इतना ही, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके जाना। So thanks a lot for watching.